जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका पांचवां अध्याय और उसका इक्कीसवां वचन और तेईसवां वचन। वचन कहता है, मनुष्य के मार्ग तो यहोवा की दृष्टि में है और वो उसकी सब चालों को देखता रहता है। तेईसवां वचन, शिक्षा के अभाव में वो मर जाएगा और अपनी ही मूर्खता की अधिकाई के कारण वो भटक जाएगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, ये वचन क्या बताता है हमें? ये वचन हमें बताता है कि परमेश्वर की निगाह हम पर हर पल बनी रहती है। हम कभी-कभी सोचते हैं कि परमेश्वर हमें नहीं देखता है। हम कुछ ऐसी बातों को करते हैं और हम विश्वास करते हैं कि परमेश्वर को उन बातों के बारे में नहीं पता है। लेकिन दोस्तों, वचन कहता है कि परमेश्वर हमें हर पल देखता है, हर पल उसकी निगाह हम में बनी रहती है। क्यों बनी रहती है? क्योंकि अगर हम गलती करें, अगर हम कोई पाप करने की कोशिश करें, अगर शैतान हमारे जीवन में काम कर रहा है, तो वो अपने विवेक के द्वारा, अपनी आत्मा के द्वारा हमें चेताएगा, हमें चेतावनी देगा। वो आत्मा जो उसकी हमारे अंदर है, वो विवेक जो हमारा, जो उसका हमारे अंदर है, उसके द्वारा परमेश्वर आपको चेताएगा कि क्या गलत है, क्या सही है, तुम्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। वो आपको भरसक बचाने की कोशिश करेगा और कोशिश करता है, लेकिन हम उसकी बात को नहीं सुनते। इसलिए तेईसवां वचन कहता है कि शिक्षा के अभाव में वह मर जाएगा। शिक्षा का अभाव, ज्ञान का अभाव, परमेश्वर का ज्ञान, परमेश्वर की शिक्षा अगर हमारे अंदर नहीं है और वो ज्ञान को हम अधूरा रखते हैं, तो हम उस आशीष को नहीं पाएंगे, हम जीवन को नहीं पाएंगे, हम मृत्यु को गले लगा लेंगे और मर जाएंगे। हागे की पुस्तक चौथे का छह में लिखा हुआ है कि परमेश्वर, परमेश्वर विचारता है, परमेश्वर चिंतित है कि मेरी प्रजा अज्ञानता की वजह से नाश हो रही है। हालेलुया। दोस्तों, परमेश्वर की चिंता है कि वो ज्ञान जो मैंने अपने बच्चों के लिए जीवन देने के लिए रखा हुआ है, वो ज्ञान अगर मेरे बच्चों को नहीं मिला और अज्ञानता के साथ मेरे बच्चे उसको लेकर चले तो वो सुख नहीं पाएंगे, वो आशीष नहीं पाएंगे, वो जीवन नहीं पाएंगे। इसलिए भाई मेरे, मेरे दोस्तों, हमें अपने ज्ञान को अधूरा नहीं रखना है, हमें ज्ञान को पूरा रखना है और हमें हमेशा ये महसूस करना है कि परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर का आशीष, परमेश्वर का जीवन, परमेश्वर की कृपा हमारे साथ हमेशा बनी हुई है और परमेश्वर हमारे जीवन में जो भी करता है वो हमेशा हमारे सुख के लिए करता है। परमेश्वर ने जो भी योजनाएं बनाई हैं वो हानि की नहीं है, लाभ की है। इसलिए जब परमेश्वर हमें देखता है तो वह हमारी भलाई के लिए देखता है। परमेश्वर हमें देखता है तो हमारी करुणा के, अपनी करुणा हम पर निछावर करता है ताकि हम उस आशीष और सुख और चंगाई को प्राप्त करें। परमेश्वर धन्यवाद देते पिता परमेश्वर।
सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं परमेश्वर, और मैं विश्वास करता हूं और मैं प्रार्थना करता हूं कि अपनी करुणा, अपना आशीष मेरे बच्चों पर, मेरे भाई, मेरे बहनों पर आप उड़े लिए, ताकि आशीष और सुख और चंगाई और तेरी चेतावनियां हमारे जीवन में काम करती रहें। धन्यवाद देते हैं, प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की है। आमीन, आमीन।